नेक्स्ट क्वेश्चन 2011 का सवाल है। Question says the decreasing order of wavelength of infrared, microwave, ultraviolet and gamma rays will be. Again बहुत ही सिंपल सवाल है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम आपको पता होना चाहिए। सो, एक बार फिर मैं आपको रिवाइज करवा देता हूँ। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम हम कुछ ऐसे कहते हैं, क्लास में मैं ऐसे बताता हूँ, याद रखने के लिए आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं कि आपने एक रेडियो लिया, रेडियो को पकड़ के आपने microwave में रख दिया, microwave में रखेंगे तो रेड हॉट हो जाएगा, तो आपका रेड पहले आ गया और ये वॉलेट यहाँ आएगा। रेड से पहले आप फिर infrared लिख दें, यहाँ पे ultraviolet, उसके बाद आपका एक्सरेज, फिर आपकी gamma rays और फिर आपकी कॉस्मिक रेज आएंगी। जब हम यहाँ से यहाँ जाते हैं तो आपकी फ्रीक्वेंसी इंक्रीज होती है, लैम्डा आपकी डिक्रीज होती है। नाउ यहाँ पे हमें बताना है microwave, ultraviolet, infrared और gamma rays के बीच में, और हमें बताना है डिक्रीजिंग ऑर्डर। तो अगर यहाँ से यहाँ देखेंगे लैम्डा जो है, डिक्रीजिंग ऑर्डर देखेंगे तो सबसे पहले तो आपका रेडियो वेव आ जाएगा। रेडियो वेव आपको बताना है, रेडियो वेव है क्या ऑप्शन नहीं, रेडियो वेव ऑप्शन नहीं है, तो सबसे पहले आपका microwave आ जाएगा, उसके बाद आपका infrared, अल्ट्रा और राइट, सेकंड आपका infrared हो जाएगा, उसके बाद ultraviolet है तो थर्ड आपका ultraviolet हो गया, उसके बाद आपका गामा आ जाएगा। ठीक है, तो ये आपका चौथा ही हो जाएगा। सब चार ऑप्शन देख लेते हैं कौन इसको वो सेटिस्फाई कर रहा है। तो I think option number A microwave, उसके बाद infrared, फिर ultraviolet, gamma. So option number A would be the right answer.